हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। तेमुजिन चंगेज खान कैसे बना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि तेमुजिन जो था वो चंगेज खान का नाम जो है कैसे उसको पड़ा, आखिर इसको चंगेज खान क्यों कहा गया, किन कारण से कहा गया। तो जर्नल सी बात है, यहाँ पर अगर हम प्रकाश डालने की कोशिश करें तो कहते हैं कोई भी व्यक्ति का नाम अगर कोई अलग रखा जाता है, या तो वो बहुत बहादुर होता है या वो बहुत कायर होता है। तो इन बातों की तरफ ध्यान देते हुए इन क्वेश्चनों को अगर हम समझें तो हमें साफ पता लगेगा कि तेमुजिन जो है चंगेज खान के रूप में कहते हैं बहादुरी के कारण, यानी बहादुरी के कारण जो है ये चंगेज खान बना। इसमें कोई शक नहीं है कि तेमुजिन एक कहते हैं एक बहुत बड़ा कमांडर था, एक बहुत घातक कमांडर था। कहते हैं ऐसा कमांडर शायद ही कोई रहा हो, इसलिए इसको चंगेज खान कहना कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि इसमें कोई हमें कोई डाउट नहीं है, कोई हम इसमें बात नहीं कर सकते कि चंगेज खान एक बहुत बड़ा कमांडर था। उनकी आरंभिक सफलता ने उन्हें प्राथमिक प्रभावशाली बना दिया, क्योंकि जब से ये कमांडर का जो है पदाधिकार संभाला तब से उनकी जो है जीत ने उनको जो है प्रभावशाली बना दिया। कहते जामुके तेमुजिन और तुगल, तुगरिल खान के बीच बढ़ते मैत्रीपूर्ण संबंध को देखने में असमर्थ था। जो है तामुके तेमुजीन और जो है इसमें तुगरिल खान के बीच जो बढ़ते मैत्रीपूर्ण संबंध थे वो देखने में असमर्थ था। कौन? जामुके। जामुके एक शासक था और जामुको ये देख के बहुत दुखी हो गया कि तेमुजिन और तुगरिल खान के बीच काफ़ी महत्वपूर्ण संबंध है और वो देखना नहीं चाहता था, और इस प्रकार उसे ते-, तेमुजिन की शत्रु सभी जनजातियों से मित्रता करना शुरू कर दिया। यानी देखा जाए तो यहाँ पर जामुको ने एक बहुत बड़ा चाल चला। उसने ये चाल चला कि तेमुजिन के जितने भी शत्रु जनजाति थे सभी से इसने मित्रता करना आरंभ कर दिया। मित्रता करने से ये हुआ, जामुको को ये हुआ फ़ायदा ये रहा कि वो अब जो है यहाँ पर तेमुजिन को हराने के लिए वो दूसरे जनजाति से जो है सहायता ले सकता था और ये उसकी कूटनीतियों का सबसे बड़ा परिचालक था। लेकिन देखा जाए तो तेमुजिन इसे बर्दाश्त नहीं कर सका और तुगरिल खान की मदद से जमुकवा को करारी हार दी, जमुको को जो है बहुत बड़ी करारी हार दी और ये उसका मित्र तुगरिल खान के मदद से हुआ। अपने दुश्मन पे उसने अपने मित्र की सहायता से तेमुजिन जो है विजय हासिल किया और कहते हैं शक्तिशाली जो है जम्मू के पर हार से प्रोत्साहित होकर उसने टैटल्स नमस और क्रीडल्स की ओर से ध्यान केंद्रित किया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जमुके के ऊपर जो जीत थी वो काफ़ी महत्वपूर्ण थी और उससे ये प्रोत्साहित होकर उसने टेटर्स, निमांस और कैरियडल्स और के ध्यान केंद्रित कर लिया। बाद में तुगरिल खान भी जो तेमुजिन का विरोध हो गया और हार गया। कहते हैं अपने भी फिर दुश्मन बन गए। जो मित्र के सहायता से उन्हें जमुको को हराया था, बाद में तुगरिल खान जो है तेमुजिन का विरोधी हो गया। लेकिन यहाँ पर तेमुजिन जो था कमज़ोर नहीं था और वो काफ़ी प्रभावशाली शक्तिशाली था और अपने मित्र तुगरिल खान को भी हरा दिया और ये सबसे महत्वपूर्ण बात थी। इस प्रकार वह स्टोपी क्षेत्र की राजनीति में सबसे प्रभावशाली व्यक्ति बन गया। यानी देखा जाए तो स्टेपी क्षेत्र में ये जो है सबसे प्रभावशाली जो है व्यक्ति बन गया। उनकी उपलब्धियों को ध्यान में रखते हुए कुरियालाई ने उन्हें चंगेज खान की उपाधि से सम्मानित किया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उसकी उपाधि से जो है कुरिलताई ने उसे चंगेज खान की उपाधि से सम्मानित किया, जिसका अर्थ है सार्वभौमिक सप्रभु। यानी देखा जाए तो यूनिवर्सल जो है यहाँ पर सिग्नेंटी आ गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते इतने इसने विजय किया, इवन कि अपने मित्र को भी हराया, कुमों को भी हराया, को काफ़ी महत्वपूर्ण बात आती है। और इन सबको देखते हुए, इसकी उपलब्धियों को देखते हुए कुरला कुलताइन ने इसे जो है चंगेज खान के नाम से संबोधित किया। और चंगेज खान का नाम का महत्व होता है सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल सप्रभु, यानी सभी जो है ऊपर जो है प्रभु सत्ता। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर चंगेज खान के लिए आता है कि एक तेमुजिन जो है किस प्रकार चंगेज खान से नाम से संबोधित हुआ। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। आगे क्वेश्चन और भी महत्वपूर्ण है, तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ। और जितना हो सके इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। और व्हाट्सएप एड्रेस पर लगाना नहीं भूलिए। और एक महत्वपूर्ण बात जो आपको नहीं भूलना है कि वीडियो कभी भी देखिए, शांति में देखिए, कहते हैं ध्यान पूर्वक देखिए और लिखिए भी साथ में, क्योंकि लिखने से आपको बहुत समझ में भी आएगा। सुनिए भी ध्यान से और कभी भी वीडियो को स्किप करके ना देखिए। स्किप करके देखिएगा तो बहुत से वीडियो जो है आपको समझ नहीं आएगा। और वीडियो को सही बातों को समझना है, जानना है तो वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपको नहीं देखना है तो मत देखिए, लेकिन वीडियो जब भी देखिए पूरा देखिए, ये आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और ऐसा नहीं कीजिएगा तो आपको अधूरा जानकारी रहेगा और अधूरा जानकारी कभी भी किसी बच्चों के लिए महत्वपूर्ण नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण बात थी। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो जनरल सी बात है दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तब आपको एट्थ क्लास से एमए तक के बच्चों के लिए यहाँ पर सारे वीडियो का प्लेटफॉर्म मिलेगी जो आपको प्लेलिस्ट पे उपलब्ध है। तो सोचना नहीं है, विचार नहीं करना है, अभी Tripan study centre को सब्सक्राइब करके मोबाइल में सेव करना है।